हेलो गाइज, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सॉफ्ट कंप्यूटिंग के अंदर न्यूमेरिकल पोर्शन की, ठीक है। तो इस वीडियो में यहाँ तक मैंने कवर करा दिया है इसके पहले, ठीक है, यूनिट फाइव के लास्ट टॉपिक तक हम लोगों ने कवर कर लिया, ठीक है। अभी हम लोग न्यूमेरिकल्स डिस्कस करेंगे कि न्यूमेरिकल्स किस तरीके के एग्जाम में पूछे जाते हैं या फिर पूछे जा सकते हैं। हर तरीके के न्यूमेरिकल हम लोग डिस्कस कर लेंगे, पाँच छः सात आठ न्यूमेरिकल्स हैं, ज़्यादा नहीं है। और सब आप कुछ डिटेल में बता दूंगा आपको कि कैसे न्यूमेरिकल्स आते हैं, तो आपको टैकल करना है न्यूमेरिकल के साथ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ और बता दूं, एक कोई है आप लोगों में से ही सब्सक्राइबर, तो उनका हमको कमेंट आया था कि भाई कंट्रोलर नहीं बताया आपने फजी लॉजिक के अंदर। तो फजी लॉजिक कंट्रोलर कोई बहुत कॉम्प्लेक्स टॉपिक नहीं है, मैंने फजी इन्फेरेंस सिस्टम आपको बताया था, ठीक है। एक मिनट में दिखा देता हूँ आपको। सो, ये रहा फजी इन्फेरेंस सिस्टम, ठीक है। फजी इन्फेरेंस सिस्टम में जो कुछ भी आपने वर्किंग देखी थी, जैसे भी इसके अंदर फंक्शनिंग परफॉर्म हो रही थी, सेम उसी तरीके से फजी कंट्रोल सिस्टम के अंदर भी हमारा काम होता है या फजी कंट्रोलर के अंदर भी काम होता है, ठीक है। यानी कि ये जो डायग्राम आपको दिख रहा है, ठीक है, block diagram of F I S, जब आप फजी कंट्रोलर का ब्लॉक डायग्राम बनाओगे तो इसमें सिर्फ इतना चेंजेस करने हैं कि यहाँ जहाँ पे यहाँ डिसीजन मेकिंग यूनिट है इसको हटा के इन्फेरेंस यूनिट कर देना, ठीक है, और बाकी सब चीज़ सेम रहेगी। यहाँ फजीफिकेशन, यहाँ डीफजीफिकेशन, यहाँ knowledge based, database rules, ये पूरा ब्लॉक डायग्राम सेम रहेगा, ठीक है। फजी कंट्रोलर का बता रहा हूँ मैं, एफ I S में पढ़ा चुका हूँ। फजी कंट्रोलर में इतनी सी चेंजेस करने हैं, बाकी सब कुछ डेटा आपको पता है। फजीफिकेशन में क्या होता है, डीफजीफिकेशन में जब मैंने इसको एक्सप्लेन किया था तो हर चीज़ एक्सप्लेन कर दी थी, ठीक है। तो और कुछ करना नहीं है फजी कंट्रोलर में, ईजी सा टॉपिक है। बाकी I hope समझ में आ गया होगा आपको ये, तो अगर ये आ गया तो वो भी आप लोग एग्जाम में कर लोगे, ठीक है। इसके बाद अब हम न्यूमेरिकल्स पे चलते हैं। सो, सबसे पहला न्यूमेरिकल है हमारा calculate net input and output for given network. हमें एक नेटवर्क गिवन है, ठीक है। नेटवर्क अब हमें डायग्रामेटिक गिवन हो ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो हमें नेटवर्क इनपुट्स गिवन है, ठीक है, X one zero point five, X two zero point nine, X three zero point two, X four zero point three, bias given है ज़ीरो पॉइंट फाइव और वेट गिवन है W one zero point two, W two zero point three, W three minus point six, W four minus point one. तो हम कैसे इसका टोटल इनपुट या नेट इनपुट कैलकुलेट करते हैं, उसका एक पर्टिकुलर फॉर्मूला होता है। वो फॉर्मूला मैंने आपको बताया था वाई इनपुट, ठीक है। फॉर्मूला क्या था हमारा, वाई इनपुट। देखो पहले हम इसका स्ट्रक्चर बना लेते हैं, ठीक है, नेटवर्क बना लेते हैं। पाँच नंबर में आया तो आपको कुछ दिखाना होगा ना कि भाई पाँच नंबर का आपने लिखा है, तो सबसे बढ़िया तरीका है पहले इसका नेटवर्क बना लो। कैसे बनेगा अभी दिखाता हूँ। ये हमने इनिशियलाइज कर दिए इनपुट्स, ठीक है। इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद हम लोग वेट्स इनिशियलाइज करेंगे और वेट्स इनिशियलाइज करने के साथ साथ बायस इनिशियलाइज करेंगे, ठीक है। सब कुछ हमने बना दिया है, नेटवर्क के अंदर पूरा डेटा आ गया है। इसके बाद क्या करना है, इसके बाद हमें मिल जाएगा आउटपुट, ठीक है, वाई आउटपुट। अब देखो वाई इनपुट कैलकुलेट करने के लिए देखो हमसे पूछा गया है नेट इनपुट और आउटपुट, यानी कि यहाँ पे जो वैल्यू आएगी वो भी हमें बतानी है, यहाँ पे जो वैल्यू आएगी वो भी हमें बतानी है, ठीक है। तो वाई इनपुट कैलकुलेट करने के लिए मैंने आप लोग को फॉर्मूला बताया था कि वाई इनपुट हमारा क्या होता है, बायस प्लस Summation of X I into W I, यानी कि जितने भी इनपुट हैं उन सबके करस्पॉन्डिंग वेटेड इनपुट्स को हम लोग यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं, उसका सम निकालते हैं, ठीक है। तो कैसे करेंगे, वाई इनपुट की वैल्यू हमारी क्या निकल के आएगी, बायस हमारा है ज़ीरो पॉइंट फाइव, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट फाइव, और ये निकालेंगे जब इसका समेशन करेंगे तो कैसे समेशन होगा, देखो एक्स आई हमारा कितना point five into zero point two, ठीक है, प्लस अब ये पूरा समेशन लेना है ना सबका, तो अब point nine into point three, point nine into point three plus point two into minus zero point six plus point three into minus zero point one, ठीक है। ये हमने summation X I Y W I निकाल लिया और यहाँ पे बायस। अब इसको जब आप कैलकुलेट करोगे तो आपको वैल्यू मिलेगी approximately zero point seven two, ठीक है। कैलकुलेट करके देख लेना, हो सकता है वैल्यू मेरी थोड़ी बहुत आगे पीछे हो, तो मतलब इसको आप कैलकुलेट करना, ठीक है। और कैलकुलेटर लेके जाना एग्जाम में, भूलना मत, कैलकुलेटर ले जाना। ज़ीरो पॉइंट सेवन टू इसकी वैल्यू आएगी। अब ज़ीरो पॉइंट सेवन टू हमें क्या मिला, नेट इनपुट, ठीक है। तो पहला आंसर तो हमारा हो गया यहाँ पे, ठीक, नेट इनपुट हमने निकाल लिया। अब आउटपुट कैसे निकालेंगे, आउटपुट निकालने के लिए मैंने आपको बताया था यहाँ पे हमारा एक्टिवेशन फंक्शन यूज होता है, मतलब कि जहाँ पे मैंने बताई थी कि तीन कंडीशंस होती हैं वो आपको याद रखनी है। कौन सी तीन कंडीशंस बताई थी, if y is greater than zero, y input की बात हो रही है, y input is equals to zero, y input is less than zero. तो ग्रेटर देन जीरो पे आउटपुट वन आता था, इक्वल टू जीरो पे आउटपुट जीरो आता था, लेस देन जीरो पे आउटपुट माइनस वन आता था, ठीक है, यही बताया था मैंने। तो यहाँ पे आउटपुट आपका कितना निकल आएगा, वाई आउटपुट, यहाँ पे जो आउटपुट निकाल रहे हो वो आउटपुट निकल के आएगा आपका, क्योंकि ये वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है तो आउटपुट आ जाएगा वन, ठीक है। सो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि इस तरह के क्वेश्चन को कैसे डील करना है एग्जाम में। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ये आएगा तो दो मार्क्स के अंदर आएगा, बहुत हाई प्रोबेबिलिटी है, बट अगर पाँच नंबर के क्वेश्चन में आता है तो आपको इस तरीके से सॉल्यूशन दिखा देना है, ठीक है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सो question क्या गिवन है यहाँ पे हमको, find the output of a neuron from input as x one x two is equals to point seven point eight. ये रेस्पेक्टिव इनपुट्स दिए हुए हैं और रेस्पेक्टिव वेट्स हमें गिवन है एक न्यूरॉन के अंदर। हमें क्या बताना है, हमें आउटपुट निकालना है, बायस हमको गिवन है पॉइंट नाइन, ठीक है। आउटपुट निकालना है किसके लिए, पहला हमें बाइनरी सिग्मोइडल एक्टिवेशन फंक्शन के लिए आउटपुट निकालना है, दूसरा बाइपोलर सिग्मोइडल एक्टिवेशन फंक्शन के लिए आउटपुट कैलकुलेट करना है। तो एक्टिवेशन फंक्शन तो वाई इनपुट यानी नेट इनपुट निकालने के बाद ही कैलकुलेट होगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम नेट इनपुट निकालेंगे। नेट इनपुट निकालने का सेम वही मेथड है जो अभी मैंने बताया है, ठीक है, इसके पहले वाले क्वेश्चन में। तो यहाँ पे हम लोग पूरा रिपीट नहीं करेंगे, हम लोग डायरेक्टली नेट इनपुट निकाल लेते हैं। नेट इनपुट का फॉर्मूला आपको पता है, bias plus summation X I W I, ठीक है। और इसको जब आप सॉल्व करोगे तो ये आएगा, बायस आपका पॉइंट नाइन है, और इसको जब आप समेशन निकालोगे तो point one four plus point two four, ठीक है। अब point seven into point two करोगे वन फोर आएगा, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, तो पॉइंट टू फोर आएगा, ठीक है। इनका समेशन ले लो, आएगा वन पॉइंट टू एट, ठीक है। टोटल सम आएगा वन पॉइंट टू एट। ये हमारा क्या है, ये है हमारा नेट इनपुट यानी कि वाई इनपुट। अब नेट इनपुट हमको मिल गया, ठीक है। अब ऐसे डायरेक्टली लीनियर आउटपुट अगर हमें बताना हो तो ये लीनियर आउटपुट तो इसका वन आएगा भाई, ठीक है, समझ गए हम। बट हमको दोनों एक्टिवेशन फंक्शंस परफॉर्म करने हैं। ये फंक्शंस के जब फॉर्मूले मैंने आपको बताए थे तो मैंने आपको बताया था कि इसको याद कर लेना, इस पर बेस्ड न्यूमेरिकल आते हैं, ठीक है। सो I hope आपने याद कर लिया होगा, अगर नहीं किया तो अभी ये सॉल्व करोगे आपको याद हो जाएगा। तो सबसे पहले हम किसके लिए करेंगे, सबसे पहले हम करेंगे बाइनरी सिग्मोइडल एक्टिवेशन फंक्शन के लिए, ठीक है। तो फर्स्ट क्या हो जाएगा, बाइनरी सिग्मोइड, सिग्मोइड बोलो या सिग्मोइडल बोलो एक ही बात है, ठीक है। सिग्मोइडल एक्टिवेशन फंक्शन, इसके लिए फॉर्मूला जो मैंने आपको बताया था वो क्या बताया था, y निकालने का फॉर्मूला हमारा था one upon one plus e की पावर माइनस वाई इनपुट, ठीक है। यही फॉर्मूला मैंने बताया था जब मैंने binary sigmoidal activation function discuss किया था। तो इस फॉर्मूले में उठा के सारी वैल्यूज पुट कर देनी है। Y is equals to one upon one plus e की power minus one point two eight, क्योंकि y input क्या निकाला हमने वन पॉइंट टू एट। अब वैल्यू रखो भाई, ये माइनस भूलना मत एग्जाम में, माइनस अगर भूल गए तो वैल्यू एकदम अलग आ जाएगी, आंसर एकदम चेंज हो जाएगा और वो गलत हो जाएगा, ठीक है। इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा approximately point seven seven eight something, ठीक है। तो ये हमारा आ गया y binary sigmoid activation function का, ठीक है। इसके बाद अगला हम क्या निकालेंगे, सेकंड, ये आउटपुट है, ठीक है, ये आउटपुट आया है हमारा। अगर इसमें हम वो कंडीशंस अप्लाई कर दें जहाँ पे y greater than zero पे वन आता है, तो यहाँ पे जो आपका मेन आउटपुट निकल के आएगा वो वन आएगा, ठीक है, कि वैल्यूज जीरो से बड़ी हैं, ठीक है। सेकेंडली, बट यहाँ पे सिर्फ सिग्मोइडल एक्टिवेशन फंक्शन का आउटपुट पूछा है, इसलिए हमने नेट आउटपुट कैलकुलेट नहीं किया है। Bipolar sigmoidal, bipolar sigmoidal activation function, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या था, y is equals to, क्या था फॉर्मूला, टू अपॉन था ना, इसमें वन अपॉन नहीं था, two upon one plus e की power minus two y input minus one, ठीक है। फॉर्मूला याद रखना, ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर ये भूल गए तो एग्जाम में प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। Y is equals to two upon one plus e की power minus two into one point two eight, two into one point two eight minus one. इसको जब आप सॉल्व करोगे तो y की वैल्यू निकल के आएगी zero point eight five six, approximate values हैं ये, ठीक है। यहाँ पे आउटपुट हमको क्या मिला, यहाँ पे ये मिला, और यहाँ पे आउटपुट क्या मिला था हमको, point seven eight, ठीक है। सो I hope ये भी क्लियर हो गया होगा। ये भी छोटा सा क्वेश्चन है, दो मार्क्स में पूछा जा सकता है आपसे, और बहुत ज़्यादा हुआ तो पाँच मार्क्स के अंदर, दस मार्क के अंदर मुश्किल है इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाना, ठीक है। अब ये क्वेश्चन है हैब रूल का, और ये क्वेश्चन प्रॉपर दस नंबर में आएगा, उससे कम में बहुत बहुत रेयर चांस है कि पूछा जाए, बट फिर भी पाँच से दस नंबर में ही मिलेगा। दो नंबर में तो ये क्वेश्चन नहीं ही मिलता है, ठीक है। नॉट का शायद ही मिल जाए, एंड का तो नहीं मिलेगा। अब देखो कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, एंड का बता दूंगा, और और not in दोनों का आप लोग खुद से कर लोगे, ठीक है। मैं बिल्कुल श्योर समझो कि अगर ये समझ आ गया तो वो दोनों खुद से कर ले जाओगे। कैसे करना है मैं वो बता दूंगा, बस उनको करके नहीं दिखाऊंगा क्योंकि वो टाइम ले लेगा काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। तो हैब रूल पहले एंड फंक्शन के लिए अप्लाई करते हैं, कैसे करते हैं अभी बताता हूँ। सबसे पहले आपको एंड का लॉजिक क्लियर होना चाहिए, ठीक है। लॉजिक क्लियर होना चाहिए मतलब आपको पता है जब भी हम एंड फंक्शन यूज़ करते हैं, एंड फंक्शन, तो एंड का काम क्या होता है, अगर दोनों इनपुट वन है तो आउटपुट क्या देगा, वन। एक प्लस वन है, एक माइनस वन है तो आउटपुट क्या देगा, माइनस वन। अब यहाँ पे तो हम लोग वन और जीरो कंसीडर करते थे, बट जब हैब रूल से लॉजिक डेवलप करते हैं तो हम वन और माइनस वन कंसीडर करते हैं। यहाँ माइनस वन है, वन है तो क्या देगा, minus one, minus one minus one है तो माइनस वन, ठीक है। माइनस वन को आप जीरो समझ सकते हो, बट लिखना मत एग्जाम में, इसको माइनस वन ही लिख के आना, ठीक है। तो ये बेसिक हमारा फंक्शन है एंड का, ठीक है। ये अगर हम मान लें कि ये हमारे इनपुट्स हैं तो ये हमारा है आउटपुट, ठीक है। यानी कि टारगेट आउटपुट हमको पता चल गया, ये हमारे टारगेट आउटपुट हैं, ये हमारे इनपुट हैं। तो अब हमको बना लेनी है एक टेबल, उसके बाद मैं बताता हूँ उसके आगे क्या करना है आपको। सो, ये बन गई हमारी टेबल। अब हमको क्या करना है, एक्स वन, एक्स टू और टारगेट, ये तीन चीज़ें तो हमको पता है। ये हमारा एक्स वन है, ये हमारा एक्स टू है, ठीक है। X one X two inputs होते हैं, ये हमारे इनपुट्स हैं, और ये हमारा आउटपुट टारगेट है, ठीक है। इसको आउटपुट रखो या टारगेट मान लो। अब हमने आउटपुट इसलिए लिखा है क्योंकि हमें पता है कि आउटपुट यही आएगा, बट जब हम फंक्शन परफॉर्म करेंगे हैब रूल की हेल्प से तब हमें पता तो होगा नहीं कि आउटपुट क्या आएगा, हमको सिर्फ टारगेट पता रहेगा कि हाँ भाई ये आउटपुट लेके आना है, ठीक है। तो लिखते हैं एक्स वन के अंदर वैल्यूज आ गई one one minus one minus one, यहाँ पे one minus one one minus one, ठीक है। टारगेट वैल्यूज में ये वाला output one minus one minus one और माइनस वन, ये हो गया हमारा इटरेशन फर्स्ट, ठीक है। ये फर्स्ट इटरेशन हो गई हमारी, ठीक है, इटरेशन वन, ठीक है। अब देखो करना क्या है, वाई इनपुट निकालना है। वाई इनपुट का फॉर्मूला आपको पता है क्या होता है। वाई इनपुट का फॉर्मूला हमारा जो अभी तक हम लोग अप्लाई करते आ रहे हैं, bias plus summation of X I into W I. अब देखो प्रॉब्लम फंसेगी कि भाई डब्ल्यू तो हमको पता ही नहीं है, वेट तो हमको पता ही नहीं है, तो हम कैसे करें। तो देखो जब भी हैब रूल अप्लाई करते हैं तो हम मान लेते हैं let W one equal W two equal zero, ठीक है। जितने भी वेट चाहिए, अगर तीन इनपुट है, वैसे तो तीन इनपुट मुश्किल है होना क्योंकि एंड और नॉट में तो तीन इनपुट जाएगा ही नहीं, दो ही इनपुट तक जाएगा, तो वेट हम लोग क्या मान लेंगे, जीरो है हमारा, ठीक है। टारगेट हमको पता है, ठीक है, और एक्स वन एक्स टू हमको पता है, तो वेट हम मान लेंगे जीरो। अब वेट जीरो मानने का फ़ायदा बताता हूँ मैं, वेट और बायस दोनों ही जीरो मान लेते हैं एक्चुअली, ठीक है, क्योंकि दोनों ही हमको नहीं पता। जीरो मान लिया, अब क्या करना है, वाई इनपुट कैलकुलेट करना है। वाई इनपुट कैलकुलेट करो, बायस जीरो है हमारा, जीरो प्लस, ठीक है, बायस जीरो है, zero plus summation of X I into W I, X I X one into W करोगे, one into zero zero, one into zero again zero, ठीक है। फिर से बता रहा हूँ, इसमें कंफ्यूज होने के चांसेस बहुत हैं, इसलिए फिर से रिपीट कर रहा हूँ। देखो क्या करना है, इतना समझ आ गया कैसे लिखना है। W one W two zero assume कर लेना है, बी हमको जीरो एज्यूम कर लेना है, इतना समझ आ गया। अब देखो क्या करना है, वाई इनपुट सेम वही फॉर्मूला, मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ फॉर्मूला। वाई इनपुट का फॉर्मूला क्या है हमारा, वाई इनपुट का फॉर्मूला है bias plus summation of X I into W I. तो बायस जब लोगे तो आप जीरो लोगे, summation of X I W I करोगे तो एक्स वन हमारा ये है one into W, one into zero zero आ गया, फिर वन इंटू जीरो फिर से जीरो आ गया, तो टोटल इसकी वैल्यू जीरो आ गई, ये जीरो है तो टोटल हमारे पास सम कितना आया जीरो, तो सम आ गया जीरो। अब वाई इनपुट की वैल्यू जीरो, तो इसका मतलब आउटपुट क्या जीरो, क्योंकि इक्वल जीरो पे जीरो आएगा output. Output zero, target one था लेकिन आया जीरो, मतलब हमें चाहिए वन था आउटपुट, बट आउटपुट निकल के कितना आया जीरो। इसका मतलब कि ये कंडीशन तो हमारी काम नहीं कर रही, हमको वेट्स वेट्स को चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। वेट को चेंज कैसे करोगे, सिंपल सा मेथड है, बस समझते जाओ। वेट को चेंज करने का फॉर्मूला, ठीक है, चेंज वेट कहाँ पे लिख दूँ मैं, यहाँ पे लिख देता हूँ। चेंज ऑफ वेट का फॉर्मूला होता है हमारा टी एक्स आई, ठीक है, याद रखना टी एक्स आई मतलब कि टारगेट इनटू जो भी पर्टिकुलर उसका एक्स के साथ हमको निकालना है। अगर डब्ल्यू वन निकालना है तो target into X one, W two निकालना है तो टारगेट इंटू एक्स टू। ये हमारा होता है फॉर्मूला चेंज इन वेट का। इसी तरीके से चेंज इन बायस का भी फॉर्मूला होता है। चेंज इन बायस का फॉर्मूला होता है हमारा टी, मतलब कि बायस में हम डायरेक्टली टी को कर देंगे कॉपी पेस्ट, ओके, ठीक है। चलो डब्ल्यू वन निकालते हैं, टी एक्स आई यानी वन इंटू वन ये वन हो गया, W two one into one ये भी वन हो गया, बायस टी है, टी वन है हमारा। अब नया वेट यहाँ पे जो आएगा हमारा वो न्यू वेट होगा, ठीक है। यहाँ पे जो वैल्यूज आएंगी डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू और बी, ये हमारी न्यू वैल्यूज होंगी। न्यू वैल्यूज कैसे निकालते हैं, ये जो चेंज होने पे वैल्यूज आई हैं this plus old weight. जब मैंने वेट न्यू निकालना बताया था तब आपको ये चीज़ मैंने बताई थी, ठीक है, आप भूल गए हो फॉर्मूला वो अलग बात है, बट ये फॉर्मूला मैंने आपको बताया हुआ है। इसका सम मतलब इसका सम नहीं, अब जैसे हमको डब्ल्यू वन निकालना है तो del W plus ओल्ड वाला W, W old plus del W, तो डब्ल्यू ओल्ड जीरो है हमारा और डेल डब्ल्यू वन है, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, दोनों का सम करोगे वन आ जाएगा। One plus zero again one, one plus zero again one, ठीक है। बायस का भी यही फॉर्मूला होता है, bias old bias plus change in bias, दोनों को सम कर दो ये आ जाएगा, ठीक है। अब अगले स्टेप पे चलते हैं, यहाँ पे पहुंचेंगे तो हम इस वाले वेट और बायस को कंसीडर करेंगे, अब उसको कंसीडर नहीं करेंगे, ठीक है, इसको कंसीडर करेंगे तो क्या हो जाएगा, वाई इनपुट निकालना है हमें, again same formula bias plus summation X I W I. X I W I करोगे तो one into one one, minus one into one minus one, minus one into one minus one, ठीक है। तो बायस की वैल्यू कितनी आई, माइनस वन, ठीक है। बायस की वैल्यू कितनी आई, सॉरी बायस की वैल्यू हमारी वन है, माइनस वन कहाँ से आ गई, वन है। और W two into X two minus one plus W one into X one one, ठीक। तो कितना वैल्यू आ गई, माइनस वन प्लस वन, ये तो कैंसिल ही हो गए, ये बचा वन, तो वाई इनपुट हमारा क्या आ गया वन, आउटपुट कितना आ गया वन, हमें चाहिए कितना था माइनस वन, आया वन, मतलब कि फिर से वेट चेंज करना पड़ेगा भाई, ठीक है। तो फिर से वेट चेंज करते हैं, सिंपल है, वेट चेंज करना समझ में आ गया, टी एक्स आई रखना है, एक्स ये टी ये, one into minus one minus one, minus one into minus one plus one, ठीक है, चेंज हो गया वेट। बायस चेंज करना है, टी की वैल्यू रख दो, टी की वैल्यू माइनस वन है रख दी। न्यू वेट और न्यू बायस, वन ओल्ड वाला कहाँ गया, ये ओल्ड वाला है ऊपर वाला हमारा, और ये हमारा क्या है, ये हमारा चेंज है, तो वन और minus one, minus one plus one zero, one plus one two, minus one plus one zero, ठीक है। तो ये हमारे नए वेट और बायस आ गए फिर से। अब इन वेट और बायस को कंसीडर करना है और इसका नेट इनपुट कैलकुलेट करना है, तो सेम वही मेथड है, यही फॉर्मूला लगाना है। वाई इनपुट निकालोगे, माइनस वन इंटू जीरो कितना हुआ zero, one into two two, यानी कि two plus zero, bias zero है तो two plus zero, two plus zero कितना आ गया टू, यानी कि यहाँ वाई इनपुट आया टू, आउटपुट कितना आया वन, चाहिए कितना था माइनस वन, यानी कि फिर चेंज करना पड़ेगा। जब तक यहाँ पे सेम नहीं आती टारगेट और आउटपुट वैल्यू तब तक हमें इन वैल्यूज को चेंज करते रहना पड़ेगा, ठीक है। तो फिर से चेंज करते हैं भाई, क्या दिक्कत है। डब्ल्यू डेल डब्ल्यू वन निकालेंगे, डब्ल्यू वन निकालने का वही same formula, T X I यानी कि टारगेट माइनस वन है और एक्स वन माइनस वन है, minus one into minus one plus one आ जाएगा, ठीक है। और डेल डब्ल्यू टू के लिए one into minus one minus one आ जाएगा, ठीक है। बी के लिए टारगेट वैल्यू माइनस वन ही है तो माइनस वन आ गई, ठीक। इतना क्लियर समझ आ गया। आगे बढ़ते हैं, अब निकालो वन जीरो, ठीक है, one plus zero one, minus one plus two वन, ठीक है, minus one plus two, two minus one one, minus one plus zero minus one, ठीक है। ये हमारे नए वेट और बायस आ गए फिर से। अब इसी प्रोसेस को रिपीट करते जाना है इसके लिए भी। कैसे करेंगे, फिर वाई इनपुट निकालना है, ये हम लेना है हमें नया वेट और बायस कंसीडर करेंगे। वन इंटू माइनस वन कितना आया, minus one, minus one into one कितना आया, minus one, minus one minus one हो गया माइनस टू। देखो अब माइनस टू ये हमारी वैल्यू निकल के आ गई माइनस टू, ये वाली वैल्यू, और बायस कितना है माइनस वन, तो minus one plus minus two कितना आ गया माइनस थ्री, माइनस थ्री आ गया। आउटपुट कितना आएगा माइनस वन, क्योंकि लेस देन जीरो पे माइनस वन आउटपुट। अब देखो माइनस वन टारगेट था और माइनस वन ही आउटपुट है, यहाँ पे कंडीशन हो गई हमारी मैच, ठीक है। जब कंडीशन मैच हो गई तो यहाँ पे कुछ नहीं करना, इन्हीं वैल्यूज़ को वापस से सेम रखना है, कुछ चेंज नहीं करना। One minus one minus one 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 minus one, ठीक है। इसके बाद एक इटरेशन हो गया हमारा ख़त्म। अब अगले इटरेशन पे चलते हैं, ठीक है। अगले इटरेशन के लिए क्या करेंगे, वापस से इन सारी वैल्यूज़ को लिख लो, one one minus one minus one one minus one one minus one, target भी one minus one minus one और माइनस वन, ठीक है। बस इतना चीज़ लिखना है। इसके बाद क्या करेंगे, वाई इनपुट निकालेंगे, ये वाले वेट को कंसीडर करेंगे, तो one into one one, one into one one, कितना आया टू, टू और minus one, two minus one one, output कितना मिला हमको, सॉरी टू और माइनस वन वन, तो वाई इनपुट नेट इनपुट कितना वन, आउटपुट कितना आ गया वन, वन और वन सेम वैल्यूज़ हैं, ठीक है। ये दोनों जो टारगेट हमको चाहिए था वो टारगेट हमें आउटपुट पे मिल रहा है, तो यहाँ पे फिर से कोई चेंज नहीं होगा, ये वैल्यूज़ वापस से रिपीट हो जाएंगी, ठीक है। समझ आ गया। अब अगले स्टेप पे चलते हैं, सेम वही चीज़ फिर से one into one one minus one into one minus one, one और माइनस वन जीरो, और बायस कितना माइनस वन, तो यहाँ पे वैल्यू क्या आई हमारी नेट इनपुट की माइनस वन, तो यहाँ पे क्या मिला हमें माइनस वन, ठीक है, माइनस वन मिला। अब माइनस वन चाहिए था, माइनस वन ही मिला हमको, तो वापस से ये वैल्यूज रिपीट कर दो, वन वन माइनस वन, ठीक है। इसके बाद में minus one one minus one, ठीक है। यहाँ पे हमको फिर से देखना है वन इंटू माइनस वन कितना हुआ minus one, one into one one, minus one plus one zero, फिर से जीरो हो गया, और बायस कितना माइनस वन, तो यहाँ पे वैल्यू क्या आई बायस की माइनस वन, यानी नेट इनपुट कितना निकल आया माइनस वन। इस फॉर्मूले को बस याद रखना और इस फॉर्मूले में ये वैल्यूज पुट करते जाना, आपको यहाँ पे वैल्यूज मिलती जाएंगी। नेट इनपुट मिल गया माइनस वन, तो ये भी हमारा minus one, net input less than zero है तो आउटपुट माइनस वन। अब टारगेट और आउटपुट दोनों सेम, तो one minus one minus one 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 minus one, ये कॉपी हो गया फिर से। फिर लास्ट पे आ गए, अब minus one into one minus one, minus one into one minus one, minus one minus one हो गया माइनस का टू, माइनस का टू और बायस माइनस वन, माइनस का थ्री, ठीक है। टोटल माइनस थ्री आया हमारा नेट इनपुट। माइनस थ्री मतलब टारगेट वैल्यू माइनस वन, अब माइनस वन चाहिए था, माइनस वन मिल गया, ये यहाँ पे भी मिल गया था हमको, तो बस सेम ये वैल्यूज आ जाएंगी हमारी वन वन माइनस वन, और ये हो गया हमारा सॉल्यूशन। दो इटरेशन के अंदर हमको सारी टारगेट वैल्यूज अचीव हो गई, ठीक है। टोटल कितनी इटरेशंस लगी, दो इटरेशंस, ठीक है, दो इटरेशंस, और यही हमारा लॉजिकल एंड फंक्शन डेवलप हो गया हेब रूल की हेल्प से, ठीक है। I hope समझ में आ गया होगा किस तरीके से हेब रूल की हेल्प से हम लॉजिकल एंड फंक्शन को डेवलप कर रहे हैं, ठीक है। तो इतना ही था इसका सोल्यूशन। थोड़ा सा लेंदी ज़रूर है और थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स भी है, बट पता है एक बार आप इसको करके देखना, ट्राई करके देखना, बहुत ईजी है, समझ में आ जाएगा, और एक बार समझ गए तो दोबारा कभी भूलोगे नहीं इसको, ठीक है। मैंने कोशिश की है कि एकदम धीरे धीरे से समझाऊं आपको, बस आपको फॉर्मूले याद रखने हैं, आपको याद रखना है इनिशियलाइज क्या करना है स्टार्ट में, और डेल डब्ल्यू और डेल बी का फॉर्मूला क्या होता है, और टेबल में कौन सा कॉलम कहाँ होता है ये याद रखना। इसके अलावा कुछ याद रखने की ज़रूरत नहीं है, कैलकुलेट करते जाओगे सोल्यूशन मिलता जाएगा। अब चाहे यहाँ पे पूछ लें आपसे और के बारे में, और में भी आपको यही चीज़ करना है, बस और में टारगेट वैल्यूज चेंज हो जाएंगी हमारी। यहाँ पे one minus one minus one minus one है, अगर और का केस होता तो वन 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 और माइनस वन आ जाता, ठीक है। नॉट के केस में एक इनपुट होगा एक आउटपुट होगा, वन के केस में माइनस वन, माइनस वन के केस में वन, तो वो तो और भी ज़्यादा सिंपल है, एक दो इटरेशंस में, एक ही इटरेशंस में मे बी वो हो जाए, ठीक है। तो ये हमारा हेब रूल की हेल्प से हो गया। अगर आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया जाता है, दस मार्क के अंदर ये क्वेश्चन आएगा अगर आया तो, ठीक है। सो I hope आप लोग अटेम्प्ट कर पाओगे, ठीक है। चलते हैं अगले न्यूमेरिकल की तरफ। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कंसीडर फजी रिलेशन। हमें दो रिलेशंस गिवन है, एक रिलेशन are और एक रिलेशन एस, ठीक है। बताना क्या है, हमें फाइंड करना है T is equals to R on S. R on S पे हमें टी फाइंड करना है, जिसमें हमको तीन क्राइटेरियाज गिवन है। पहला मिन मैक्स कंपोजिशन का यूज़ करेंगे, दूसरा मैक्स प्रोडक्ट कंपोजिशन का यूज़ करेंगे, और तीसरा मैक्स एवरेज कंपोजिशन का यूज़ करेंगे। ये two thousand twenty twenty one में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। जितने भी क्वेश्चन है ये प्रीवियस एग्जाम्स में आ चुके हैं, मैंने खुद से कोई भी क्वेश्चन यहाँ पे डिजाइन नहीं किया है, ठीक है। सो बेसिकली अगर हम लोग बात करें तो इसको सॉल्व करने का तरीका क्या होता है। सबसे पहले तो सबसे पहले हम पहला करते हैं, यानी कि using min max composition, using min max, ठीक है। मिन मैक्स का यूज़ करके कैसे सॉल्व करेंगे इसको, बहुत सिंपल टेक्निक है। क्या करना है हमको, हमको सबके सेट ले लेने हैं, ठीक है। T of R on S लेना है ना, तो एक बार एक्स वन के साथ Y one, X one Y one, ठीक है। एक बार एक्स वन के साथ वाई टू, एक बार एक्स टू के साथ, sorry X X one Y one, X one Y two, अब X two Y one, X two Y two, X three Y one, X three Y two, इस तरीके से ले लेना है। X two Y one, X two Y two, X three Y one और एक्स थ्री वाई टू, इतने ही हमारे बनेंगे कंपोजिशन मिन मैक्स फंक्शन को लेके इन दोनों सेट्स के ऊपर, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक समझने वाली बात है, क्या है वो बात मैं बताता हूँ। जब भी हम मिन मैक्स फंक्शन का यूज़ करते हैं तो इसका मतलब होता है कि अगर यहाँ पे एक्स वन की बात हो रही है तो हमें ये पूरा कंसीडर करना है, ठीक है। एक्स वन हमको पूरा कंसीडर करना है। अभी जो ऊपर लिखा है ना ये Y one Y two Z one Z two, इनको भूल जाओ, ये लिखे हैं, इनको हटा दो, दिमाग से निकाल दो बिल्कुल, ठीक है। एक्स वन पे आओ, ये जो एक्स वन पे लिखा हुआ है, ठीक है, रो में, ये दोनों कंसीडर करने हैं और वाई वन पे ये दोनों जो लिखे हुए हैं इन दोनों को कंसीडर करना है, ठीक है। इस तरीके से हम कंसीडर करेंगे जब भी हम मिन मैक्स फंक्शन कैलकुलेट करेंगे तब, ठीक है। कैसे करोगे देखो, मिन और मैक्स दो चीज़ें आ रही हैं इसके अंदर, ठीक है। तो कंसिडरेशन इसका ऐसे होता है, एक्स वन पे ज़ीरो पॉइंट थ्री लिया, वाई वन पे ज़ीरो पॉइंट सिक्स लिया, ठीक है। और इन दोनों में देखो मिनिमम वैल्यू कौन सी है, ज़ीरो पॉइंट थ्री और ज़ीरो पॉइंट सिक्स में मिनिमम वैल्यू कौन सी है। इसमें हमारी मिनिमम वैल्यू है ज़ीरो पॉइंट थ्री, ठीक। और फिर इसी तरीके से एक्स वन पे पॉइंट टू लिया और वाई वन पे पॉइंट वन लिया, ये वाली दोनों वैल्यूज, इनमें मिनिमम कौन सा है, ज़ीरो पॉइंट वन, ठीक है। तो अगर मिन हमने निकाल लिया, अब मैक्स निकालना है, मतलब कि इन दोनों में से जो मैक्स होगा वो हमको ले लेना है। तो इनमें से मैक्स कौन सा है हमारा, पॉइंट थ्री, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, पॉइंट थ्री। इतना सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, इतना इजी कॉन्सेप्ट है, इसमें कुछ भी कंफ्यूज होने जैसा नहीं है, ठीक है। मैं फिर से बता दे रहा हूँ, एक्स वन का पहला एलिमेंट लिया, वाई वन का पहला एलिमेंट लिया, इन दोनों में जो मिनिमम है, ठीक है, मिन मैक्स के केस में इन दोनों में जो मिनिमम है उसको हमने चूज किया, minimum point three, point three choose कर लिया। फिर इन दोनों पे आ जाओ, इनमें मिनिमम कौन सा, point one, point one choose कर लिया। अब इन दोनों में जो मैक्स है वही हमारा मिन मैक्स कंपोजिशन के थ्रू सॉल्यूशन मिलेगा हमको, ठीक है। अब इसी तरीके से एक्स वन वाई टू पे, एक्स वन और वाई टू में कर लो, पॉइंट थ्री और पॉइंट थ्री में मिनिमम कौन सा, पॉइंट थ्री, ठीक। पॉइंट फाइव और पॉइंट टू में मिनिमम कौन सा, पॉइंट टू, तो यहाँ पे मैक्स कौन सा मिला हमें, पॉइंट थ्री, मैक्स कौन सा मिला यहाँ पे, पॉइंट थ्री, ठीक है। इसके बाद X two Y one, X two और Y one, point five और पॉइंट सिक्स, इन दोनों में मिनिमम कौन है, पॉइंट फाइव है मिनिमम, ठीक है, तो पॉइंट फाइव कंसिडर कर लिया। फिर पॉइंट एट और पॉइंट वन, इन दोनों में मिनिमम कौन सा, पॉइंट वन, तो पॉइंट वन कंसिडर कर लिया। इन दोनों में मैक्स निकालना है हमको, ठीक है, पहले मिन लिया फिर मैक्स लिया, तो क्या आएगा मैक्स इसमें, पॉइंट फाइव। अगर यही मैक्स मिन कंपोजिशन होता तो हम मैक्स निकालते, उसके बाद यहाँ पे मिनिमम निकालते, बट ये मिन मैक्स कंपोजिशन है तो पहले मिनिमम ले लेंगे, उसके बाद मैक्सिमम वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। इतना ही डिफरेंस होता है दोनों में, और एग्जाम में दोनों ही पूछे जा सकते हैं, ठीक है। सो अब वीडियो पॉज करके आप लोग खुद से एक बार ट्राई कर लो, I hope इतना समझ में आ गया होगा, ठीक है।
तो अब आप लोग सॉल्यूशन मैच कर सकते हो। यहाँ पे मैंने सारे ही कंपोजिशन निकाल दिए हैं, ठीक है। अगर मैं बताऊँ एक बार ओरली तो देखो, एक्स वन वाई वन के केस में इन दोनों में से मिनिमम लिया, इन दोनों में से मिनिमम लिया, मैक्सिमम निकाल दिया। एक्स थ्री और वाई वन के केस में इन दोनों से मिनिमम लिया, यहाँ पे इन दोनों से मिनिमम लिया और मैक्सिमम कैलकुलेट कर लिया। बस इसी फॉर्मूले पे, इसी मेथड पे बेस्ड होता है हमारा min max composition. Max min आ जाएगा तो इसका उल्टा कर देना है, आपको समझ में आ गया है तो आप आराम से कर लोगे। इसके बाद मैक्स प्रोडक्ट कंपोजिशन, ठीक है, ये भी ईजी है और इसी तरीके से सिंपल सा है। बता देता हूँ कैसे करना है इसको। सो, कैसे करना है इसको, जैसे हम लोगों ने मिन मैक्स निकाला था हल्का फुल्का उसी तरीके से, अब एकदम सेम एग्जैक्ट वो पैटर्न नहीं है, थोड़ा सा चेंज है। देखो क्या चेंज है बताता हूँ मैं। प्रोडक्ट लेना है, ठीक है, मैक्स प्रोडक्ट लेना है, ठीक है, मैक्स ऑफ प्रोडक्ट लेना है। तो क्या करेंगे हम, एक्स वन और वाई वन में एक्स वन सेलेक्ट किया सेम उसी तरीके से, वाई वन सेलेक्ट किया सेम उसी तरीके से, पहले एलिमेंट पे पहुंचे, इन दोनों का प्रोडक्ट ले लो, ठीक है। सिक्स इंटू थ्री कितना हो गया, एटीन हो गया, तो कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट वन एट। और फिर इन दोनों का प्रोडक्ट ले लो, zero point one into zero point two, zero point zero two, ठीक, प्रोडक्ट ले लिया। अब इसमें से जो मैक्स है उसको निकाल लो, मैक्स कौन सा है इन दोनों में से, पॉइंट वन एट, ठीक है, समझ आ गया। सेम इसी तरीके से अगला भी करेंगे, एक्स वन, ठीक है, एक्स वन यही कंसीडर करेंगे, वाई टू ये, three into three nine point zero nine, फिर ये वाला एलिमेंट ये वाला एलिमेंट, फाइव टू ज़ा टेन यानी जीरो पॉइंट वन, इसमें से मैक्सिमम कौन सा, जीरो पॉइंट वन, ठीक है। इसी तरीके से X two Y one, X two Y two, X three Y one, X three Y two सब कैलकुलेट करना है, ठीक है। मैं लिखे दे रहा हूँ, आप लोग कर लो एक बार खुद से ट्राई, उसके बाद मैच करा लेना कि आपका सही है सॉल्यूशन या नहीं है। सो, ये रहा हमारा सॉल्यूशन, ठीक है, समझ आ गया मैक्स प्रोडक्ट कैसे करना है। अब मैक्स एवरेज भी इसी तरह से करना है, बस एवरेज करने का तरीका आपको पता होना चाहिए, कैसे करेंगे अभी बता देता हूँ मैं। सो, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आप सबको एवरेज निकालना आता होगा, मतलब कि अगर दो नंबर का सम करके उसका एवरेज निकालना है तो सम अपॉन टू होता है, ठीक है। तीन नंबर है तो सम अपॉन थ्री, चार नंबर है तो सम अपॉन फोर, इतना बेसिक फॉर्मूला क्लियर होगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, कैसे निकालते हैं एवरेज। देखो सेम इसी पैटर्न पे जैसे प्रोडक्ट निकाला था, एक्स वन वाई वन के केस में zero point three plus zero point six कितना हो गया, zero point nine by two, क्योंकि दो नंबर्स हैं तो बाई टू करेंगे तो कितना आएगा जीरो पॉइंट फोर फाइव, ठीक है। तो कितना आ गया जीरो पॉइंट फोर फाइव। फिर इन दोनों का एवरेज लेना है, point two plus point one point three divide by two point one five, तो इसका कितना आ गया पॉइंट वन फाइव। अब इन दोनों में जो मैक्स वैल्यू है उसको बाहर निकाल लेना, यानी कि zero point four five. Same इसी तरीके से एक्स वन वाई टू के लिए करेंगे, zero point three plus zero point three point six by two point three, point two plus point five point seven, point seven by two point three five.
ठीक है, यही होता है ना, ठीक है, जीरो पॉइंट थ्री फाइव। कोई कैलकुलेशन एरर हो जाए तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, बट I hope इसी तरीके से होता ही है, मतलब I hope क्या ये इसी तरीके से होता ही है, I hope कोई एरर ना हो, ठीक है। सो, इस तरीके से ये क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अब जैसे मैंने यहाँ पे दो के लिए कैलकुलेट किया, बाकी सबके लिए आप कैलकुलेट कर लो खुद से, उसके बाद में मैं वीडियो पॉज करे दे रहा हूँ, आप उसके बाद अपना आंसर चेक कर लेना, ठीक है। सो, ये रहा आंसर, ठीक है, आप लोग मैच कर लीजिए आप लोग का आंसर सही है या फिर नहीं है। अगर मेरा गलत है तो भी बता देना कमेंट सेक्शन में कि भाई यहाँ पे तुमने गलत कर दिया था, ठीक है, और उसके लिए अपोलोजाइज है अगर कोई गलती हो जाती है तो, क्योंकि मैं भी भाई ह्यूमन ही हूँ, एरर्स हो सकती हैं, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, ये बहुत ईजी क्वेश्चन है, ठीक है, ये भी बहुत ईजी है, बस थोड़ा सा वही है ना कि जब क्लियर नहीं होते कॉन्सेप्ट तो लगता है कि बड़ा कॉम्प्लेक्स चीज़ है, है बहुत ईजी, आपने किया आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, we want to compare two liquid controllers. देखो ये भी क्वेश्चन आया हुआ था ट्वेंटी ट्वेंटी वन के पेपर में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन अगर दोबारा आया तो ट्रस्ट मी ये एग्जैक्टली दस नंबर में आएगा और कोई चांस है ही नहीं। और बहुत ईजी है, बहुत ज़्यादा ईजी है, इसमें कुछ कुछ करना ही नहीं है, इतना ज़्यादा ईजी है। We want to compare two liquid level controllers for their control levels and flow speed. The following values of the flow speed and liquid control levels were recorded. मतलब कि कोई एक एक्सपेरिमेंट हो रहा होगा, ठीक है, उसमें क्या करना था, दो लिक्विड लेवल कंट्रोलर्स थे और वो क्या कंट्रोल कर रहे थे, दो control levels flow of speed देख रहे थे, ठीक है, फ्लो स्पीड देख रहे थे, मान लो पानी पे ही हो रहा होगा या फिर पेट्रोल पे, जिस पे भी हो रहा है। अब हुआ क्या कि कुछ पर्टिकुलर फ्लो स्पीड्स के लिए यहाँ पे दो लेवल्स आए और उनकी वैल्यूज आई, रिकॉर्ड की गई, वो वैल्यूज इस तरीके से यहाँ पे डिस्प्ले, ठीक है, जैसे कि ये दिया हुआ है। अब हमको करना क्या है, हमको आउटपुट बताना है L one union L two, L one union L two यानी कि लेवल्स में यूनियन कराना है, फिर L one intersection L two, L one complement L two complement, L one complement union L two complement, मतलब यूनियन इंटरसेक्शन वाला जो कॉन्सेप्ट मैंने पढ़ाया है आप लोग को, कॉम्प्लीमेंट यूनियन और इंटरसेक्शन, वो पूरा कॉन्सेप्ट उठा के यहाँ रख देना है। बहुत ही ईजी चीज़ है यार, इसमें इसमें तो कोई कॉम्प्लेक्सिटी है ही नहीं, इससे ईजी क्वेश्चन बना ही नहीं है आज तक, ठीक है। तो बस समझ लो कि क्या होता है। तो यूनियन का फॉर्मूला मैंने आप लोग को बताया था, क्या बताया था, मैक्स वैल्यू लेनी है, ठीक है, किसमें से, एल वन और एल टू से, ठीक है, जो भी मैक्स वैल्यू होगी वो आपको उठा लेना है। तो ठीक है, हम बनाते हैं सेट। तो क्या बनेगा इसका सोल्यूशन हमारा, L one L two consider करना है, ठीक है। फ्लो स्पीड भूल जाओ, बस कंफ्यूज करने के लिए दिया हुआ है, मान के चलो, मतलब रिप्रेजेंटेशन के लिए दिया है of course. L one L two हमको कंसीडर करना है, जीरो जीरो, सबसे पहले जीरो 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 में मैक्स कौन सा, zero, zero point five zero point four five में मैक्स कौन सा, पॉइंट फाइव, इन दोनों में maximum value zero point five five, इन दोनों में maximum value point seven five, इन दोनों में maximum value point nine five और इन दोनों में मैक्सिमम वैल्यू वन, ठीक है। तो ये आ गया हमारा इसका सोल्यूशन। देखा कितना इजी था, बहुत इजी था भाई, इससे इजी क्या ही होगा। इंटरसेक्शन में क्या करते हैं, मिनिमम ले लेते हैं इंटरसेक्शन में, L one comma L two, ठीक है, मिनिमम लोगे तो वही चीज़ है। अब यहाँ पे जो वैल्यूज़ आई हैं उनके अलावा जो वैल्यूज़ हैं यहाँ पे मिनिमम वाली लिख दो, zero comma point four five comma point three five comma point six five minimum, इन दोनों में मिनिमम पॉइंट नाइन, इन दोनों में तो मिनिमम वाला गेम ही नहीं है, वन ही है, ठीक है। अब इसी तरीके से कॉम्प्लीमेंट निकालने के लिए क्या करते थे, कॉम्प्लीमेंट के लिए वन माइनस एल वन कर देंगे, कॉम्प्लीमेंट निकल आएगा, ठीक है। कैसे करोगे, देखो एल वन के लिए इसलिए एल वन कर रहे हैं, अगर एल टू का कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे तो वन माइनस एल टू कर देंगे, आप लोग को बता चुका हूँ मैं ये चीज़ है, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे, one minus L one, L one ये रहा, one minus zero one, one minus point five point five, one minus point three five कितना आएगा, जीरो पॉइंट सिक्स फाइव, ठीक है। One minus zero point seven five कितना आएगा, zero point two five, one minus point nine five zero point zero five, one minus one zero, ठीक है। ये आ गया इसका सोल्यूशन। अब इसी तरीके से एल टू का कॉम्प्लीमेंट निकालना है तो वन माइनस एल टू कर दो, एल टू सेट में जो भी वैल्यूज दे रखी हैं उसमें से वन माइनस कर दो, one minus zero one, one minus point four five point six five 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 आएगा, पॉइंट फाइव फाइव यहाँ पे कितना वैल्यू आएगी, point four five, one minus point six five zero point three five, one minus point nine zero point one, one minus one zero, ठीक है। तो ये इसका सोल्यूशन आ गया। बस इसी तरीके से सबको कैलकुलेट करते जाना है। अब L one complement union L two complement, L one complement ये रहा, एल टू कॉम्प्लीमेंट ये रहा, यूनियन का मतलब इनमें से मैक्स वैल्यू निकाल लेनी है। तो मैक्स वैल्यू कैसे आएगी हमारे पास, इसमें मैक्स वन, इसमें मैक्स पॉइंट फाइव फाइव, इसमें मैक्स पॉइंट सिक्स फाइव, फिर इन दोनों में max zero point three five, फिर इन दोनों में मैक्स ज़ीरो पॉइंट वन, और फिर इन दोनों में तो ज़ीरो ही रहेगा, ठीक। इसी तरीके से इंटरसेक्शन आ जाता है तो भी आप लोग कर लोगे। सो, अब देखो इनको अब मैं मुझे बार बार पेज टर्न करना पड़ेगा, तो मैं सॉल्यूशंस इनके लिख देता हूँ, बाकी आप लोग ट्राई कर लो और मैच कर लो कि क्या आपका सॉल्यूशन सेम आ रहा है या फिर कहीं पे कोई एरर हो रही है, ठीक है। और मेरी कोई एरर हो तो कमेंट सेक्शन में बता देना। सो, ये रहा इसका सॉल्यूशन, बाकी आप लोग मैच कर लेना, ठीक है। इसके बाद अल्जेब्रिक सम निकालना है हमें गिवन फजी सेट के लिए। अल्जेब्रिक सम निकालना बहुत ईजी है, और इस तरीके का फजी सेट दिया हो जिसमें डिनोमिनेटर में कुछ वैल्यूज़ दे रखी हो तो घबराना नहीं है बिल्कुल ना, इस पे कोई हमें कैलकुलेशन परफॉर्म करनी है, बस सिंपली इसको इग्नोर कर दो और लास्ट में सॉल्यूशन के टाइम लिख दो बस। हमें परफॉर्मेंस जो भी कराना है, जो भी हमें कंप्यूटेशन करानी है वो हमें न्यूमिनेटर में ही करानी होती है, ठीक है। कैसे करेंगे अल्जेब्रिक सम निकालने का, देखो अल्जेब्रिक सम का फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, क्या फॉर्मूला था, A of x plus B of x minus A dot B of x, ठीक है, मतलब A dot A of x dot B of x, ये फॉर्मूला था हमारा अल्जेब्रिक सम का, ठीक है। अब इस सम के अकॉर्डिंग अगर हम यहाँ पे सॉल्यूशन निकालें तो क्या आएगा हमारा सॉल्यूशन, देखो कैसे करेंगे, A of x one upon one plus zero point two upon one, इन दोनों का सम लोगे तो कितना आएगा one point two by one, ठीक है, सम यही आएगा। Minus A dot B, A dot B करो वन इंटू पॉइंट टू तो कितना आया पॉइंट टू। अब वन पॉइंट टू से अगर पॉइंट टू माइनस करें तो कितना बचेगा हमारे पास, बचेगा हमारे पास वन बचेगा, ठीक है। फिर इसी तरीके से अगले अगला सॉल्व करो, point seven plus point three कितना हो गया, सॉरी यहाँ वन है, वन अपॉन वन आएगा, ठीक है, यहाँ पे क्योंकि अपॉन डिनोमिनेटर में वन लिखा है, बस आंसर जब लिखना है तब डिनोमिनेटर में वो वैल्यू लिख देना जो उसमें सेट में लिखी हुई है, ठीक है। पॉइंट सेवन पॉइंट थ्री इन दोनों का सम किया कितना आया वन, ठीक है, इन दोनों का सम आया वन। अब वन आया और इन दोनों को मल्टीप्लाई करके क्या करना है हमें, वन में से माइनस करना है, सेवन थ्री ज़ा twenty one, point two one जब माइनस करोगे तो कितना आएगा point seven nine, zero point seven nine by one point five, ठीक है। Zero point two plus zero point seven zero point nine, zero point nine minus point one four कितना आएगा zero point nine minus point one four point seven six by two. Calculation check कर लेना गाइस, कोई एरर लग रही है मुझे, शायद नहीं है, ठीक है। Zero point six plus zero point one zero point seven और जीरो पॉइंट सेवन में से अगर हम पॉइंट जीरो सिक्स माइनस करेंगे तो कितना आएगा zero point six four by कितना लिखा है टू पॉइंट फाइव, ठीक है। तो ये आ गया हमारा अलजेब्राइक सम। बाकी आप फॉर्मूला नोट कर लेना, एग्जाम में आपको कैसे लिखना है आपको पता है। So this is the solution, I hope समझ में आ गया होगा। ये क्वेश्चन आएगा तो ज़्यादा से ज़्यादा दो नंबर में आएगा, पाँच नंबर में भी ये क्वेश्चन आने की कोई प्रोबेबिलिटी नहीं है। इसके बाद ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है और इससे ज़्यादा न्यूमेरिकल्स अभी तक एग्जाम में नहीं पूछे गए हैं, मे बी आने वाले टाइम पे एग्जाम में पूछे जा सकें ऐसे क्वेश्चंस, बट अभी तो जितने न्यूमेरिकल आ चुके हैं उनको मैंने कवर कर दिया है, ठीक है। कंसीडर अ सेट, एक सेट हमको गिवन है, ठीक है, ये हमको सेट गिवन है। अब ये एक डी एस टी एल का क्वेश्चन है, I don't know क्यों सॉफ्ट कंप्यूटिंग के एग्जाम में पूछा गया, मुझे नहीं पता। पावर सेट हमको निकालना है। पावर सेट निकालने का तरीका आपको पता होता है, क्या होता है पावर सेट का तरीका। सबसे पहले नल आ जाएगा, ठीक है, या फिर इसको ऐसे लिख दो फाइव। फिर क्या आ जाएगा हमारा, टू आ जाएगा एक सेट हमारा, फोर आ जाएगा, सिक्स, एट, मतलब इंडिविजुअली सब आ जाएंगे, ठीक है। इसको ब्रेसेस में ही लिखें बेटर है। अब इसी तरीके से दो दो के पेयर, फिर तीन तीन के पेयर, फिर चार चार के पेयर, फिर लास्ट में आपको क्या मिलेगा, लास्ट में आपको मिलेगा पूरा सेट, ये two four six eight ten.
और एक चीज़ और, इसमें कितने एलिमेंट है टोटल, एक दो तीन चार पाँच, पाँच एलिमेंट है, मतलब टोटल इसमें जितने सेट आएंगे पावर सेट में वो कितने होंगे, दो की पावर पाँच, दो की पावर पाँच होता है थर्टी टू, ठीक है। तो यानी टोटल इसमें थर्टी टू एलिमेंट्स होंगे जब आप इसको बना लोगे, ठीक है। तो बना लेना खुद से, मैं लिखूंगा अभी तो बहुत लंबा चला जाएगा ये। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, हम लोग का पावर सेट आ गया ये, ठीक है, पावर सेट मान लेते हैं, पावर सेट, ठीक है, पावर सेट आ गया, ये पहला हो गया। सेकंड सेकंड क्या है हमारा, कार्डिनैलिटी। कार्डिनैलिटी मतलब कितने नंबर हैं, ठीक है, सेट में कितने कितने टोटल एलिमेंट्स हैं, एक दो तीन चार पाँच हैं, तो कार्डिनैलिटी आ गई हमारी पाँच। और थर्ड हमारा क्या है, cardinality of power set. Power set में टोटल कितने एलिमेंट होंगे, टू की power five, that is thirty two. यही सॉल्यूशन है हमारा। ये क्वेश्चन भी मैक्स टू मैक्स दो नंबर में ही आएगा, उससे ज़्यादा मुश्किल है ये क्वेश्चन की आगे आएगा, ठीक है, दो नंबर में ही पूछा जाएगा अगर आया तो। वैसे तो इन दोनों क्वेश्चंस के एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी काफ़ी कम है, बट फिर भी मैंने डिस्कस कर लिया क्योंकि ये प्रीवियस ईयर्स में आ चुके हैं। So I hope video clear हो गया होगा। किसी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो बता देना, कोई और क्वेश्चन पूछना हो तो डिस्कॉर्ड पे मुझे बोल देना, मैं डिस्कॉर्ड पे आपको सोल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा। So all the very best for the exams guys, and thank you so much for watching this video.